हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बढ़िया होंगे, आपकी पढ़ाई भी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। आज का जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, हंसता हुआ चेहरा आपको दिख रहा है, है ना। आज हम पढ़ने वाले हैं order of reaction, unit 4 chemical kinetics का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है Order of Reaction। इसके बेस पर आपकी एग्जाम में क्वेश्चंस बनने वाले हैं definitely. So please guys, concentration यहाँ पर बनाए रखिएगा, वीडियो एंड तक आपको देखना है। वीडियो अगर एंड तक आपने कंसंट्रेशन से देखा है तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि Order of Reaction से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपकी एग्जाम में अगर आएगा तो आप 100% श्योर कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम Order of Reaction की डेफिनेशन देखेंगे विथ एग्जाम्पल्स, और उसके बाद में Order of Reaction के जो टाइप्स हैं वो हम देखेंगे। ओके, तो Order of Reaction की जो डेफिनेशन लिखी है वो हम पहले देख लेते हैं। क्या लिखा है डेफिनेशन में? The sum of powers of concentration of the reactants in the rate law expression is called the order of that chemical reaction. मतलब कि जो rate law expression में जो, अ, कंसंट्रेशन, मोलर कंसंट्रेशन होती है उसकी पावर का जो सम है वही क्या कहलाता है, Order of Reaction। अब यहाँ पर rate law expression word आया है, rate law expression. तो भैया क्या चीज़ है ये rate law expression? तो हमने पिछले ही वीडियो में ये क्लियर किया था, rate law और law of mass action ये हमने पढ़ा था वहाँ पर। मैं यहाँ पर अगर डीपली समझाने जाऊँगा आपको तो बहुत ही लंबा वीडियो हो जाएगा और आपके पास इतना टाइम है नहीं कि आप इतना बड़ा वीडियो देखें, है ना। तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिछले वीडियो की लिंक मैंने दे दी है, आप वहां पर जाइए और पहले rate law किसे कहते हैं, क्या चीज़ है, उसे क्लियर कीजिए एंड then ये वीडियो देखिए, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। ओके, तो यहाँ पर rate law से रिलेटेड ही, अ, मामला बनने वाला है, इसीलिए मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि पहले rate law वाला जो वीडियो है वो आप देखिए। ओके, तो जो rate law होती है, rate law expression जो होता है उसके अंदर जो, अ, मोलर कंसंट्रेशन होती है, है ना, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर हम लिखते हैं मोलर कंसंट्रेशन को, तो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो मोलर कंसंट्रेशन होती है उनके, उनके ऊपर जो पावर्स लगी हुई होती हैं उनका सम जो होता है वही यहाँ पर क्या कहलाता है, Order of Reaction। ठीक है, rate law expression में जो मोलर कंसंट्रेशन है उनकी पावर्स का सम Order of Reaction। ठीक है, चलिए अब यहां पर हमने एक जनरल रिएक्शन कंसीडर की है, A A plus B B गिव्स प्रोडक्ट, है ना। मतलब कि ये रिएक्टेंट है ए और बी और इनका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है स्मॉल ए और बी का स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है स्मॉल बी। तो ये दोनों रिएक्ट करके प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर रहे हैं। तो यहाँ पर rate law हम किस तरह से लिख सकते हैं, rate is directly proportional to A to the power P into B to the power Q. अब आप मुझे ये नहीं कह सकते हैं कि भैया ये P कहाँ से आया और Q कहाँ से आया, क्योंकि ये पिछले वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया है बहुत ही अच्छी तरीके से, है ना। यहाँ पर जो P और Q है ये स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट के इक्वल भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है, है ना। मैंने बताया था आपको कि ये जो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है, ये, ये जो पावर है ये इस स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट के इक्वल भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। गुल्डबर्ग और वागे का जो रूल था, जो law of mass action था, वहां पर स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट को ही हमने पावर के रूप में यूज किया था, सही है। और इसके बाद हमने पढ़ा था rate law. Rate law में क्या हो रहा था कि ये जो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है स्मॉल ए और स्मॉल बी, इसके इक्वल भी हो सकती है ये पावर, P और Q इसके इक्वल भी हो सकती है और नहीं भी हो सकती है। कोई गारंटी नहीं है कि इक्वल हो, और ये भी गारंटी नहीं है कि इक्वल नहीं हो, हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर rate law हमने लिखा, rate is directly proportional to A to the power P into B to the power Q. अब यहाँ पर Order of reaction क्या हो जाएगी, N is equals to P plus Q. हाँ, मैंने आपको एक चीज नहीं बताई है, Order of reaction को डिनोट किया जाता है N से, ठीक है। Order of reaction को हम स्मॉल एन से डिनोट करेंगे, याद रखिएगा, ओके। तो Order of reaction क्या हो जाएगी इस रिएक्शन के लिए, N is equals to P plus Q. इसको हम एक जनरल रिएक्शन से देखते हैं, समझते हैं। चलिए, अपने पास एक रिएक्शन है, मैं एक रिएक्शन ले रहा हूं, two N O plus O two gives two N O two, ठीक है। Two N O plus O two gives two N O two, ये एक रिएक्शन है हमारे पास। अब इसमें देखिए, इसका पहले तो हम rate law लिखेंगे। Rate law कैसे लिखते हैं, देखिए कुछ नहीं करना है, हमें लिखना है rate is directly proportional to reactant, है ना। रिएक्टेंट यहां पर क्या है, NO है और O2 है। अब देखिए यहां पर इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट 2 है, तो इसकी पावर में हमने क्या लगा दिया, 2, और यहाँ पर O2 का, O2 के आगे कुछ भी नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर पावर में 1 लगा देंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, n is equals to, देखिए NO की पावर क्या है, 2 है, तो ये हमने 2 लिख दिया, और O2 की पावर क्या है, 1 लिख दिया। तो सम करना है हमें, सम करना है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, n की वैल्यू क्या आ जाएगी, 3, यानी कि यह Third Order Reaction है, बिल्कुल ईजी है, है ना, कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ जो पावर है, जो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट या जो पावर लगी हुई है, सिर्फ इतना याद रखिए कि जो पावर है उनका सम हमें करना है। यहाँ पर इसकी पावर है टू, ये टू कहाँ से आया, यहाँ से आया, और ओ टू के आगे वन है, कुछ नहीं है यानी कि वन है, तो ये वन लिख दिया। तो two plus one is equals to three, यानी कि ये Third Order Reaction हो गई। अगर एन की वैल्यू वन आएगी तो First Order Reaction, एन की वैल्यू टू आएगी तो Second Order Reaction. बिल्कुल ईजी है, है ना। अब यहां पर लिखा है order of a reaction can be zero, one, two, three and even a fraction. Fraction भी हो सकती है Order of Reaction, है ना। हाफ Order Reaction हो सकती है, थ्री बाई टू हो सकती है, है ना। तो मतलब फ्रैक्शन भी हो सकता है और जीरो, वन, टू, थ्री यानी कि zero order reaction, first order, second order, third order reaction भी हो सकती है, साथ में फ्रैक्शन, फ्रैक्शन भी हो सकती है। तो चलिए जो First Order Reaction है इसको हम समझते हैं। First Order Reaction में क्या लिखा है, ध्यान दीजिए। In first order reaction the rate of reaction is determined by the variation of one concentration term only. मतलब कि First Order Reaction में क्या होगा कि जो rate of reaction है वो सिर्फ और सिर्फ वन कंसंट्रेशन टर्म यानी कि सिर्फ और सिर्फ एक ही कंसंट्रेशन टर्म के ऊपर डिपेंड करेगी या डिटरमाइन होगी। ठीक है, First Order Reaction में क्या होगा, सिर्फ एक कंसंट्रेशन टर्म से डिटरमाइन की जाएगी First Order Reaction. ओके, चलिए यहां पर एग्जाम्पल लिखे हैं, इससे आप और अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। देखिए फर्स्ट एग्जाम्पल है N two O five, nitrogen pentaoxide. तो एन टू ओ फाइव जब डिकम्पोज होगा तो क्या बनेगा, N two O four plus half O two. अब यहां पर देखिए ये जो Order of Reaction इसकी हम लिखेंगे या कैलकुलेट करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ एक कंसंट्रेशन टर्म पर ही ये, अ, Order of Reaction डिपेंड कर रही है, एन टू ओ फाइव पर ही डिपेंड कर रही है, नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड पर। तो यहाँ पर इसका जो rate law है वो हम लिख सकते हैं rate is equals to K, एक रोट, अ, रेट कांस्टेंट है और स्क्वायर ब्रैकेट में हमने लिख दिया एन टू ओ फाइव। अब देखिए इसके आगे कुछ भी नहीं है तो हम वन सपोज कर सकते हैं, तो इसके आगे हमने यहाँ पर वन लगा दिया, पावर में हमने वन लगा दिया। तो यहाँ पर हम सम तो करेंगे नहीं क्योंकि सिर्फ एक ही पावर है, यहाँ पर दो थे, टू प्लस वन हम कर सकते थे, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्या होगा एन इज इक्वल्स टू वन। तो ये First Order की रिएक्शन हो गई। अब दूसरा एग्जांपल लिखा है यहाँ पर H two O two, hydrogen peroxide जब डिकम्पोज होगा तो क्या बनेगा, H two O plus half O two. तो इसका रेट, अ, rate law कैसे लिख सकते हैं, rate is equals to K, सिर्फ और सिर्फ एच टू ओ टू पर डिपेंड है और यहाँ पर कुछ नहीं है, मीन्स वन है, तो इसलिए एन की वैल्यू यहाँ पर भी क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो इसी तरह से N H four N O two जब डिकम्पोज होगा तो N two plus two H two O का फॉर्मेशन होगा। यहाँ पर rate law कैसे लिख सकते हैं, rate is equals to K N H four N O two की पावर क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो यहाँ पर भी एन की वैल्यू वन हो जाएगी। तो जब भी एन की वैल्यू अगर वन आएगी तो वो हो जाएगी First Order Reaction.
ठीक है, First Order Reaction किसे कहते हैं और Order of Reaction क्या है, ये दोनों ही आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है। अब हम आगे पढ़ने वाले हैं second order reaction and third order, third order reaction. तो चलिए गाइज, अब हम second order reaction and third order reaction की डेफिनेशन विद एग्जांपल समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले डेफिनेशन हम देखेंगे Second Order Reaction की। इसमें लिखा है these are the reaction in which the rate of reaction is determined by the variation of two concentration terms. मतलब कि जो Second Order Reaction होती है वो सिर्फ दो कंसंट्रेशन टर्म्स पर डिपेंड करती है, है ना। यहाँ पर दो कंसंट्रेशन टर्म्स होगी Second Order Reaction में। एग्जाम्पल हम देखते हैं। फर्स्ट रिएक्शन लिखी है H two plus I two gives two H I. यहाँ पर देखिए इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट कुछ नहीं है, हमने वन सपोज कर लिया, इसका भी वन सपोज कर लिया। तो यहाँ पर रेट एक्सप्रेशन लिखने पर क्या हो जाएगा, rate is equals to K H two की पावर क्या हो जाएगी वन और आई टू की पावर वन। तो यहाँ पर one plus one is equals to क्या हो जाएगा टू। तो एन की वैल्यू टू है, means second order reaction follow कर रही है ये रिएक्शन। दूसरी रिएक्शन हम देखते हैं two H I gives H two plus I two. इस, इस रिएक्शन का रिवर्स है ये, है ना, रिवर्सिबल रिएक्शन है। तो यहाँ पर देखिए इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट क्या है, टू है, तो यहाँ पर एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू आ जाएगी। तो भी, तो ये भी क्या है, second order reaction. Third example हम देखते हैं N O plus O three gives N O two plus O two. अब यहाँ पर इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट वन, इसका भी वन, तो rate is equals to K N O की पावर क्या हो जाएगी वन और ओ थ्री की पावर हो जाएगी वन, तो एन इज इक्वल्स टू यहाँ से भी आ जाएगा टू। तो जो Second Order Reaction है उसके एग्जाम्पल और जो डेफिनेशन है वो भी बहुत ही ईजी है। बस अगर आपने First Order Reaction की डेफिनेशन याद कर ली तो Second और Third Order Reaction की डेफिनेशन तो बिल्कुल ईजी हो जाएगी। सिर्फ आपको ध्यान देना है एग्जाम्पल पर, ठीक है। चलिए अब Third Order Reaction हम देख लेते हैं। इसमें लिखा है in third order reaction the rate of reaction is determined by the variation of three concentration terms. यहाँ पर तीन कंसंट्रेशन टर्म्स होगी। एग्जाम्पल क्या लिखा है two N O plus O two, इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट टू है, इसका वन है, तो ये हो जाएगा एन ओ की पावर टू और ओ की ओ टू की पावर क्या हो जाएगी वन, तो यहाँ से टू प्लस वन हो जाएगा थ्री। तो ये Third Order Reaction को फॉलो कर रही है ये वाली रिएक्शन। अब सेकेंड जो एग्जाम्पल है वो लिखा है two N O plus B R two gives two N O B R. मतलब कि यहाँ पर देखिए इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट टू, इसका वन, तो ये टू प्लस वन, तो एन इज इक्वल्स टू आ जाएगा थ्री। तो जब भी एन की वैल्यू वन हो तो First Order Reaction होगी, एन की वैल्यू टू हो तो Second Order Reaction, एन की वैल्यू अगर थ्री हो तो Third Order Reaction। बहुत ही ज़्यादा ईजी है, बस एग्जाम्पल आपको याद होने चाहिए, ध्यान में होने चाहिए। तो I think first order reaction, second order reaction और Third Order Reaction क्या है, इनके एग्जाम्पल क्या हैं, ये आपको अच्छी तरीके से क्लियर हो चुके हैं, एकदम मक्खन हो गए हैं, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में मैंने आपको समझाए हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और अगर पहली बार चैनल पर आकर वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। चलिए गाइज, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much. जय हिंद।